आज की इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं उपसर्ग की विशेषताएं। साथियों, इस प्रकार आपको उपसर्ग की परिभाषा नहीं देखी हो तो देख लीजिएगा, चैनल पर जाकर डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ी हुई है, वहां से जाकर देख लीजिएगा। क्या उपसर्ग, उपसर्ग मैं बता दूं आपको नहीं याद तो क्या है उपसर्ग, वे शब्दांश जो शब्द से पहले जुड़कर, क्या है वे शब्दांश आप लिख लीजिएगा नहीं याद तो, वे शब्दांश जो शब्द से पहले जुड़कर उसका अर्थ परिवर्तित कर देते हैं उपसर्ग कहलाते हैं। क्या है उपसर्ग, मतलब आगे लगने वाली चीज। मतलब आपने यहाँ पर कोई भी चीज लिखी, मैं लिख देता हूँ भात, उसमें प्रा लगा दूंगा तो क्या हो जाएगा, भात को प्रभात हो जाएगा। तो यही तो है वे शब्दांश जो क्या है, वे शब्दांश जो शब्द के आगे, मूल शब्द के आगे जुड़कर उसका अर्थ परिवर्तित कर देते हैं उपसर्ग कहलाते हैं। बताया मैंने कैसे प्रभात भात था, प्रा लगा दिया तो प्रभात हो गया, मतलब पूरा बदल गया उसका जो मूल शब्द भात था, प्रा लगा दिया तो प्रभात हो गया। उपसर्ग की विशेषता देख लीजिए, पहली उपसर्ग मूल शब्द के पहले लगते, वही परिभाषा में कहा था अभी बताया था वहीं आ गया। उपसर्ग मूल शब्द के पहले लगते हैं, अभी बताया तो मैंने, मूल शब्द के पहले लगने वाले तथा उसका अर्थ परिवर्तित कर देते हैं, उपसर्ग की विशेषता कहलाती है। उपसर्ग परिभाषा कहलाती है। यही विशेषता में लिखना है कि उपसर्ग मूल शब्द के पहले लगते हैं। दूसरा क्या है साथियों, मूल शब्द उपसर्ग पर निर्भर करते हैं। मूल शब्द उपसर्ग पर निर्भर करते हैं। क्या है, यदि आप देखोगे प्रभात में यहाँ पर भात है तो ये एक लगा हुआ है, परा लगाते प्रभात होगा। हर किसी के आगे आप यहाँ पर कुछ भी नहीं लगा सकते, वो उपसर्ग नहीं कहलाएगा। यदि यहाँ पर सेट हो रहा, मतलब जैसे प्रभात मैंने प्रा लगाया तो एक प्रभात नाम अच्छा लग रहा है, ये एक नाम है, तो ऐसे उपसर्ग लगा सकते हो आप। हर किसी के आगे आप कुछ भी लगाकर वो आपका उपसर्ग नहीं कहलाएगा। प्रा है, अधि है, अद, अधि है और अनु है। और आप देखो अनुपम, अनुपम में भी यहाँ पर अनु उपसर्ग है लग रहा हुआ है आपको अच्छे से। यहाँ पर मूल शब्द उपसर्ग पर निर्भर करते हैं, क्लियर है। आगे उपसर्ग से जुड़ने से मूल शब्द का अर्थ बदल जाता है। मैंने अभी बताया था आपको जस्ट प्रभात का उदाहरण देके, जिसे प्रा लगा तो मूल शब्द का पूरा का पूरा जो अर्थ है वो बदल गया। तो उपसर्ग से जुड़ने से मूल शब्द का क्या है, अर्थ बदल जाता है, क्लियर है। तीन यहाँ पर बता दिए क्या है, अभी और है। उपसर्ग मूल शब्द के पहले लगते हैं, मैंने जैसा आपको परिभाषा में बताया हुआ है। मूल शब्द उस उपसर्ग पर निर्भर करते हैं, जैसे ही आपका नाम रहेगा उपसर्ग लगा देंगे तो और अच्छा हो जाएगा, क्लियर है। तीसरा है उपसर्ग से जुड़ने से मूल शब्द का अर्थ बदल जाता है। क्लियर है? आगे देखेंगे, अधिकांश उपसर्गों का अपना स्वतंत्र अधिकार होता है। मतलब स्वतंत्र अधिकार क्या, हर किसी के साथ जुड़ जाते हैं, पर कोई कोई जुड़ता है, मतलब अधिकांश बोला है पर पूरे ही नहीं बोले, पूरा नहीं जोड़ेगा, कुछ कुछ जुड़ जाते हैं और कुछ कुछ नहीं जुड़ते। तो अधिकांश उपसर्गों का अपना स्वतंत्र अधिकार होता है। स्वतंत्र अधिकार से अपने मन मर्जी से लग जाते हैं और मन मर्जी से हट जाते हैं। क्लियर है? पूरा नहीं करते पर। आगे पांचवा है, यहाँ मूल शब्द को निर्देशित करता है। मतलब मूल शब्द को निर्देशित कैसा, मतलब मूल शब्द को प्रदर्शित करता है या निर्देशित करता है। देख लीजिए पांच थे, एक बार पांचों को फुल रिपीट कर देता हूँ जिससे और आपको अच्छा कंफर्म समझ में आ जाए। क्या है? उपसर्ग मूल शब्द के पहले लगते हैं। दूसरा है मूल शब्द उपसर्ग पर निर्भर करते हैं। तीसरा है उपसर्ग से जुड़ने से मूल शब्द का अर्थ बदल जाता है। चौथा है अधिकांश उपसर्ग का अपना स्वतंत्र अधिकार होता है। और लास्ट जो है आपका यहाँ पर मूल शब्द को निर्देशित करता है। तो अच्छे से यहाँ से स्क्रीनशॉट लेना बिल्कुल ना भूलिए। देख लीजिए उपसर्ग की विशेषताएं बता दी है, तो अच्छे से मेहनत करते रहिएगा। और यदि किसी भी सब्जेक्ट में आपको दिक्कत हो तो बेझिझक होकर कमेंट कीजिए, उसका आंसर यहाँ पर हमारे द्वारा मिल जाएगा आपको। इस चैनल का उद्देश्य यही है कि आप यहाँ से आए तो कुछ ना कुछ जरूर सीख के जाए, ना कि स्क्रीनशॉट लेके जाए। क्लियर साथियों, दो मिनट से ज़्यादा आपके नहीं लेते, जिसमें आपको यहाँ पर अच्छे से उदाहरण सहित आपको बता दिया जाता है और आपको समझ में आ जाता है। जो आपके प्रिंटेड Notes हैं उनमें इन्हें अच्छे से उतार लीजिएगा और अच्छे से मेहनत करते रहिए।